आज की कहानी का नाम है शौटकट जिंदगी हमारे पुष्टैनी गाउं में एक कहावत है कि कनुआ हमसे सहा न जाए और कनुआ बिना रहा न जाए ये फोन पे इमेल करने की सुविधा भी उसी तरह है ये वो पैरों की बेडी है जिसे सहा भी न जाए और इसके बिना रहा भी न जाए लेकिन उस दिन सुबह सुबह मैंने फैसला किया था कि कम से कम अपनी मॉनिंग वॉक के टाइम पे तो इस जंजीर को अपने पैरों से निकाल के फैंक तूँगा मैं मज़े में अपने हाथ थिलाता पार्क की ओर चल दिया बड़ा अच्छा लग रहा था कई साल से ये मॉबाइल फोन का चुमबक हाथ से हटा ही नहीं था खैर जैसे अपनी नहीं किसी दुश्मन की जिन्दगी उधार लेके जी रहा हूँ एक दिन मा के फोर्स करने पे पूरा हेल्थ चेक अप करवाया बच्पन के रिपोर्ट कार्ट की तरह कई लान निशान आ गए थे उस रिपोर्ट पे डॉक्टर दोस्त बन गया था बोला समल जाओ नहीं तो पश्टाओगे तो जॉगिन शुरू कर दी थी मैं आज बार्ट पहुँचा और अचानक कदम रोक लिए सड़क के पार मजदूर एक होर्डिंग में एक चेहरे का बड़ा सा पोस्टर लगा रहे थे दुनिया की सबसे खुबसूरत आखों वाली एक लड़की की तस्वीर मेरी एक्स वाइफ रिचा की तस्वीर उपर वाले ने उम्र और अक्ल का एक बड़ा पेचीदा कैलेंडर बनाया है जब हम बीस के होते हैं तो सब पालेने की जिद पे होते हैं जब 30 के होते हैं तो खुद पे फक्र कर रहे होते हैं या खुद को कुस रहे होते हैं और जब 40 के होते हैं तो हम अपने 20 और 30 के फैसलों को एक नई रोशनी में देख रहे होते हैं ये मौका देती हमें जिन्दगी कुछ लोग अफसोस के साथ जी लेते हैं कुछ लोग नहीं जी पाते मैं उन लोगों में था जो अफसोस के साथ जीना कभी सीख नहीं पाया थे सड़क के पार होर्डिंग से मेरी एक्स वाइफ रिचा मुझे देख रही थी वही रिचा जिससे मेरा रिष्टा कई साल पहले तूट गया था मैं जॉगिंग करने लगा था लेकिन सामने जॉगिंग ट्रैक नहीं पिछली जिन्दगी नज़र आ रही थी उन दों मॉडलिंग की दुनिया में कुछ करना चाहती थी वो वो कहती थी कि उसके और मॉडलिंग के खाबों के बीच मैं खड़ा था अब वो नहीं थी अब सड़क के पार मेरे सामने उसका खाब था जो सच हो चुका था रस्ते में पहचाने चेहरे दिख रहे थे मैं हाथ हिला देता पर मन में हजारों लम्हे फर्राटे से जाती कारों की तरह भाग रहे थे शादी के रिष्टे भी कारों जैसे होते हैं पुराने जमाने में जिन्दगी भर चलते थे अब चमचमाते हुए पहले से बहुत ज़्यादा खुबसूरत तो मिलते हैं लेकिन जिन्दगी भर की गैरेंटी के साथ नहीं आते चार-पांच साल में खराबिया निकलाती हैं शोर करने लगती हैं एवरिज कम हो जाता है हमारी शादी में भी एवरिज कम हो गया था और एक दिन रुख गई बीचों बीच एक वीरान सड़क पे जहां पीछे दूर तक कोई खुबसूरत याद नहीं रहती थी वो नजाने कहां गुम हो गई मैं जॉगिंग ट्रैक पे हाफ़ता चला जा रहा था जॉगिंग ट्रैक से उतर के कोने में गया बेंच पे बैटने को और फिर मैं गिरने लगा सही कहा था डॉक्टर ने चालीस साल के उमर में एक और आदमी को हाट आटक आ गया था पोस में भीगी घास पे गिर गया था मैं आखे बंद थी जैसे गहरी नींद हाथ पहलाए मुझे धीरे धीरे अपनी और खींच रही हो पहले पहले किसी ने देखा ही नहीं मुझे लेकिन सब कुछ सुना ही पढ़ रहा था चिडियों का चहए चाहना एक वक्त था जब फोन पे नंबर वन पे मेरी बीवी रिचा का नंबर स्पीड डायल पे दर्ज होता था अब इस शहर में कोई मेरा इतना करीबी बचा ही नहीं मैं शॉर्ट्स और जूते पहने था वहीं जमीन पे पड़े पड़े गीली घास की नमी धीरे धीरे मेरे मोजों को नम तो कर रही थी पर मेरे पाउं को महसूस नहीं हो रहा था बेजान मन के किसी कोने में घड़ी की सुनिया से गिन रहा था अचानक एक छोटे लड़की की आवाज आई पापा पापा वहाँ एक आदमी मरा पड़ा है एक और आवाज आई ओ माई गाड सिमेंट की जॉकिंग ट्रैप पे पहरों के तेज तेज चलने की आवाज आई एक दो फिर कई लोग आ गए मेरी आखें बन थी पर मन सुन रहा था अरे नबस देखो भई अरे पुलीस का मामला है भई या सो नंबर में फोन कर दो क्यों पच्चणे में पढ़ते हो सब सुन रहा था मैं पर असहाय था मुझे पता चल गया था कि मैं मौत के करीब था अफसोस कर रहा था क्यों याज शहर माँ पापा को तीन दिन से फोन नहीं किया रिचा को याद कर रहा था तुम क्यों चली गए रिचा आज तुम होती तुम्हें घास पे बेजान नहीं पड़ा होता इन बेदिल लोगों के लिए तमाशा नहीं बन गया होता अरे ये तो अपनी सोसाइटी का तरून है आओ बई आओ उठाओ इसे तुमने मुझे कभी अकेला नहीं चोड़ा होता रिचा तुमने मेरी जिन्दगी को यू बिखरने नहीं दिया होता नबस चल रही है नबस चल रही है काड़ी लाओ गेट के पास हाथ दीजे भई उदर से हमीद भई तुम क्यों चली गए रिचा मैं तुम्हारे बिना खतम हो गया मुझे गाड़ी की पीछे की सीट पे रख दिया गया था अपने निकम में नाकारा जीवन में शायद कभी किसी का भला किया होगा जो मेरी बिल्डिंग के कुछ लोगों ने एक मरते हुए आदमी को अस्पताल ले जाने का फैसला लिया था मेरे पाउं पीछे किसी आदमी ने अपनी गोद में रख लिए थी मेरी आखे बं थी मन सब सुन रहा था यही तो कहते थे ना सब लोग हमें मंडप के नीचे यग्य की वेदी के सामने बैठ कर मंतरों के उचारण के बीच मैंने देखा था तुम्हें ऐसे जैसे उस से पहले कभी नहीं देखा था हलकी सी ठकान माथे पे पसीने की दोपूंदे बिकरी हुई बालों की एक लट और मुझे देखके होटों के किनारों की दहलीज पे खड़ी एक मस्कुराहट नब्स देखते रहो हमीड भाई फोन लगाई है एमरजनसी में बोली पेशन को ला रहे है अरे वही इसका कोई घरवाला यहां पे फोन कर सकें जिसे तुम्हें पता है रिचा उस दन पहली बार फूलों से सजे उस मंडब के नीचे तुम जो मस्ती में कॉमन फ्रेंज की वज़े से मुझसे शादी करने के लिए हाँ तो कर बैठी थी तुम मुझे पहली बार देख के शर्माई थी शाद पहली बार एक दुलहन जैसा महसूस किया था कितने अच्छे कटे थे हमारे शुरुआत के दिन हानी मून पे लॉग हट में बैठके फाइर प्लेस के किनारे मैंने पहली बार जाना था कि इस खुबसूरत चहरे के पीछे इस से भी खुबसूरत एक मन था राइट लो राइट लो इधर ट्रैफिक बहुत जादा होगा ओई रिक्षा हटना फिर क्यों वह खुबसूरत रिष्टा अचानक थोड़ा कम खुबसूरत लगने लगा था फिर क्यों हम एक दूसरे से दूरिया महसूस करने लगे थे क्यों छोटी छोटी बातों पे जुनजुलाने लगे थे वही चीज़ें जो पहले अच्छी लगती थी तुम्हारा ओफिस फोन करके पूछना कि मैं शाम को क्या खाऊंगा क्यों इसी पे खीज लगने लगी थी क्या कम हो गया था रिचा स्ट्रेचर स्ट्रेचर हाँ एमेजनसी वाट में ले चलो भई तुम पार्टी से देर से आती थी मैं अकेला रहता था फिर मैं देर से आने लगा था मैं तुम्हारा अक्सर तुम्हारे पेरिंट्स के घर जाना नहीं पसंद करता था और फिर एक दिन तुमने कहा तुम मॉडल बनना चाहती हो इनको हार्ट अटैक हुआ है बई, सुजरी करनी होगी कोई इनका रिष्टरार कोई घरवाला है आप में से हाँ ओई तरुन की वाइफ का है, उसने छोड़ दिया यार उसे क्यों छोड़ के चली गई तुम मुझे, रिचा ओक्सिजन सिलिंडर धकेल के लाया जा रहा था नर्सें तेज तेज चल के इंतिजाम कर रही थी मुझे ऑफिस निकलता हूँगा यार, आज क्राइसिस है मैं चलता हूँआ, मुझे आवाज सुनाई दी थैंक्स सो मच यार, बड़ी हल्प की तुने कोई मिला तरुन का घरवाला फिर एक नर्स की आवाज आई इनकी फैमिली से है कोई? नहीं मैडम, पता कर रहे है बाहर कोई और अम्बिलन्स किसी और मरते हुए आदमी को ला के रुकी सर पे खून निकला गिरते टाइम चोट से पुलीस केस है साइन नहीं होंगे तो आपरेशन शुरू नहीं होगा सर मैडम क्या कह रही है, यह आदमी मर जाएगा मैं माफ ही चाहता हूं रिचा कि मैं तुमको अपने मम्मी पापा से मिलने जाने देने पे इतराज करता था हस्बिन्स कभी-कभी हस्बिन्स कम और जेलर जादा बन जाते हैं यह सोचते हैं कि बीवियां उनकी सेवा के लिए है हब माता-पिता की सेवा करने क्यूं जा रही है मुझे माफ कर दे न रिचा इतनी छोटी सी बात पे मैं इतना छोटा हो गया था तो मैं नाराजगी दिखाने लगा था जिद्दी था मैं तुम्हारे मन को कभी समझ नहीं पाया खास कर तब जब शुरू-शुरू में पापा मुमी साथ रहने आते थे ओपरेशन थे ले चलो नहीं नहीं ब्याही एक लड़की का मन कहां कोई पुरुशाज तक समझ पाया है नए घर नए लोगों के बीच आके रहने की घबराहट सब के अकांगशाओं उम्मीदों पे खरे उतरने का दबाव Scissors प्लीज शायदी किसी डॉक्टर की आवाज थी ओपरेशन चालू होने वाला था बेहोश करने जा रहे थे मुझे और रिचा क्यूं मैं तुम्हें कभी यकीन नहीं दिला पाया कि रुक्मिनी सिर्फ मेरी दोस्त थी पत्नी के लावा किसी भी पुरिश और स्तरी के रिष्टे को पवित्र होने के लिए राखी बानना जरूरी नहीं होता है कितनी छोटी छोटी बातें हमारे रिष्टे को अंदर से रौन रही थी हम दोनों के साथ दो और बिन बुलाई महमान रहने लगे थे हमारी एगो एहम शाद मैं चाहता था कि तुम वही सेवा करने वाली बीवी बन जाओ इतनी आजाद नहो जाओ कि मुझसे दूर चली जाओ मैं घलत था रिचा मौडलिंग करने से मेरा तुम्हे रोकना घलत था लेकिन तुम्हारा उस शाम दर्वाजा स्लैम करके घर छोड़ के चला जाना वो भी नहीं सही था रिचा और फिर कभी पलट के ना देखना वो कहां सही था तुम्हे छोड़ के क्यूं चली गए रिचा अनेस्थीजा प्लीज स्टैन बाई जीवन और मृत्य नाम के दो विशाल पहाडों के बीच एक छोटा सा पुल होता है पतला पकडंडी जितना पतला मैं आपरेशन थेटर की टेबल पे थोड़ी था मैं आज उस जीवन और मृत्य खूब बड़ा होजा बेटा क्या मिला बड़ा होके बेवकूफ हो जाते हम बड़े होके रिश्टों की कदर नहीं करते लोगों की कदर नहीं करते काश मैंने की होती और काश तुमने एक बार मुझे बिठा के समझाया होता कि बात मॉडलिंग की नहीं थी बात उन सपनों की थी जो तुमने बच्पन से अब तक देखे थे और ये सोचा था कि मैं तुम्हारा जीवन साथ ही वो शक्स जो दुनिया में तुमें सबसे ज़्यादा प्यार करता था उन सपनों को पूरा होने दूँगा मदद करूँगा तुमने कभी دोस्त बन के मुझे समझाया होता कि ये तुम्हारे लिए तुम्हारे सपनों के लिए कितना जरूरी था लेकिन मैंने ना समझी मैं तुमसे कह दिया कुछ और तुम मुझे छोड़ के चली कहीं रिचा इतनी छोटी छोटी बातों से तूट गया हमारा रिष्टा कांच के खिलोने जैसा खुबसूरत लेकिन कांच के खिलोने जैसा ही कमजोर निकला काश हम ऐसे नहीं होते काश अपनी टुकडा टुकडा ना समझी के कारण एक नई जिन्दगी मिल गई थी भयानक भीड के बीचो बीच चलता एक अकेला मसाफिर और बहुत बहुत जादा अकेला होके आपरेशन थेटर से वापस आ रहा था अब मेरी गलतियां मेरा एहंकार मेरा एगो तक मेरे साथ नहीं थे कुछ घंटो बाद जब मुझे ठीक से होश आया तो डॉक्टर और नर्स सामने खड़े थे नर्स ने कहा आपको मेजर हार्ट अटेक हुआ था वो तो अच्छा हुआ टाइम से यहां पे आ गए पेपर्स पे साइन कौन करेगा मैंने कहा जी मैं ही नर्स बोली आपके वालट में एक छोटी सी पुरानी डायरी में उपर लिखा था इन केस ओफ एमरजनसी कॉंटेक्ट रिचा मैंने कहा हाँ लेकिन वो नर्स ने कहा जी वो आ गई है चार घंटे से बाहर बैठी है कोई और नहीं था उन्होंने ही बलट दिया बहुत परिशान है आपके बारे में उन्होंने बताया कि वो आपकी वाइफ है दर्वाजा खुला सामने रिचा खड़ी थी एक शॉटकट जिन्दगी बिना शॉटकट के जीने का वक्त आ गया था बस इतनी से थी आज की कहानी